Hello friends, welcome to my channel. तो अक्सर आप लोगों ने रेस्टोरेंट में paan shot पिया होगा या फिर आपने किसी को पीते हुए देखा होगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। खाने के बाद तो paan खाना बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो मैं उसी की रेसिपी आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है पाँच paan के पत्ते। इसे अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। फ्रेश लीजिए आप। और यहाँ पर जो ऊपर का डंठल होता है ना, इसे मैंने कट कर लिया है। अब आपको इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। तो यहाँ पर आप इसे मोड़ के ऐसे कट कर लीजिए। आप चाहें तो इसे हाथों से भी तोड़ सकते हैं। तो बस आपको एक ले लेना है मिक्सी जार और इसमें आपको इन पत्तों को डाल देना है। साथ ही में आपको यहाँ पे डालना है चीनी। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच चीनी, बिल्कुल परफेक्ट है। इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी ना डालें। दो डाल दीजिए इलायची और यहाँ पे मैं पाँच काजू डाल रही हूँ, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। साथ ही में आपको डालना है यहाँ पे नारियल का बुरादा। तो यहाँ पे दो से ढाई चम्मच इतनी क्वांटिटी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इससे ना टेस्ट बहुत ज़्यादा क्रीमी और रिफ्रेशिंग हो जाता है। साथ ही में आपको डालना है आइस क्यूब। इससे क्या होगा ना, जब आप paan को ग्राइंड करेंगे ना तो इसका कलर जो है ना बिल्कुल ग्रीन रहेगा। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ग्रीन कलर, ऑप्शनल है ये, अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालिए। और आपको ऐड करना है इसमें गुलकंद, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो यहाँ पे आपको ढाई चम्मच के लगभग यहाँ पे गुलकंद ऐड करना है। किसी भी ब्रांड का आप यहाँ पे गुलकंद यूज कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सौंफ एक चम्मच और साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच के लगभग मुखवास। अगर आपके पास ऐसा मुखवास नहीं है ना तो आप दो चम्मच सौंफ भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको आपको बहुत ही अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए paan बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गया है और इसका बहुत ही अच्छा पेस्ट बन गया है। ये पेस्ट ना आप बना के रख सकते हैं, एक सप्ताह तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और जब भी आपको paan shot बनाना हो आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस जितनी क्वांटिटी है ना इससे तो आप बहुत ज़्यादा paan shot बना सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं अभी दो ग्लास ही बना रही हूँ। तो यहाँ मैं तीन चम्मच के लगभग मैंने इसे निकाल दिया है और ये जो बचा है इसे हम paan shot बनाएंगे। और ये जो paan पेस्ट है ना इसको आप क्या कर सकते हैं ना कि जो आइस क्यूब होता है उसमें भी जमा के रख सकते हैं और जब भी आपको शॉट बनाना हो तो आप शॉट बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो बचा हुआ पेस्ट है, paan का कॉन्सेंट्रेट है, उसमें आपको डालना है ठंडा दूध। आधा ग्लास मैंने यहाँ पे डाला हुआ है और इसमें आपको डालना है आइसक्रीम। तो वैनिला फ्लेवर का लेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर आपके पास आइसक्रीम नहीं है तो आप यहाँ पे इसी क्वांटिटी में क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो ग्लास के लिए यहाँ पे आपको थ्री स्कूप आपको यहाँ पे आइसक्रीम डालना पड़ेगा। बस आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इसे ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा paan shot बन के रेडी हो गया है। बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग लगता है ये। तो मैं इसे सर्व करने वाली हूँ बड़े से ग्लास में। तो यहाँ पे जो इसका टेस्ट है बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप चाहते हैं इसे छोटे ग्लास में सर्व करना ना तो जो paan shot का जो पेस्ट था ना उसकी क्वांटिटी आप थोड़ा बढ़ा के लीजिए और तब उसमें आप आधा ग्लास चिल्ड मिल्क डालिए। तो यहाँ पे मैंने गार्निश किया थोड़े से मुखवास और रोज़ पेटल के साथ। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। Thank you, bye bye.